हेलो दोस्तों, welcome back to YouTube channel RD CLASSES। दोस्तों यहाँ पर आज हम बात करेंगे math pedagogy, मतलब इसकी पेडागॉजी जो TET CTET में पूछी जाती है या SUPER TET में आएगी उसके क्वेश्चन है। और आपका यूपी टेट का पीक टाइम चल रहा है, तो यहाँ पर आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। अब लास्ट टाइम पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मेमोराइज करना है, जिससे कि वहीं से आपको क्वेश्चन बन जाएंगे और आपको जो चीज़ें हैं वो समझनी भी हैं। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अगर आप टेट की तैयारी कर रहे हैं, यूपी टेट हो चाहे कोई एस टेट हो, तो वहाँ पे हम आपको बताते हैं कि इस चैनल पर आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएंगे यूपी टेट और CTET या एस टेट स्पेशल, तो आप, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ से। पहला आप देख रहे होंगे, निम्न में से क्या गणित की प्रकृति या प्रवृत्ति है। ठीक है, तो ऑप्शन ए था अलंकारिक, ऑप्शन बी था तार्किक, ऑप्शन सी है कठिन, ऑप्शन डी है यह सामान्य लोगों के लिए नहीं है। तो देखिए, अलंकारिक हिंदी की होती है, तार्किक आप समझ गए होंगे बिल्कुल, क्योंकि गणित में कैलकुलेशन होते तर्क बढ़ता है। देखिए, क्योंकि तार्किक इसलिए होता है क्योंकि गणित और रीजनिंग का एक कोरिलेशन होता है, तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे। दूसरा आंसर सही है, कठिन नहीं होता ये, ध्यान रखना। गणित की प्रवृत्ति अब बता देते हैं हम कैसी होती है, सरल होती है। क्यों? क्योंकि ये चार संक्रियाएं होती हैं, प्लस माइनस और भाग और गुणा। ठीक है, इन चार संक्रियाओं के कारण गणित की प्रवृत्ति जो बताई गई है वो सरल बताई गई है। ठीक है, तो ये पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। चलिए आइए दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किसने कहा कि गणित की विज्ञान है वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं? हॉगवेन, स्किनर, लॉक या बेंजामिन पेरिक, या इसको पियर्स बोलते हैं, स्पियर्स। ठीक है, तो इसका देखिए क्या है, आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं। तो आवश्यक निष्कर्ष किसमें निकाले जाते हैं? अब निष्कर्ष निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, चीयर्स करेंगे, देख लेना। स्पीयर्स जो थे ना हमारे, पियर्स लिखाना, स्पीयर्स। तो, तो निष्कर्ष जब निकालते तो क्या करता है कोई, चीयर्स करता है। और चीयर्स के मतलब किसी का रिजल्ट आएगा तो क्या करेंगे, चीयर्स, एंजॉय करते हैं। तो वही स्पीयर्स से याद रहेंगे। तो जब भी गणित विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष की बात करेगा तो आवश्यक निष्कर्ष के लिए Spears, option D right answer होगा। आइए क्वेश्चन नंबर तीन की बात कर लेते हैं। इसमें पूछा हुआ है, बालक की सर्वांगीण विकास के लिए गणित विषय का अन्य विषयों से सहसंबंध होना चाहिए, क्योंकि इससे, ऑप्शन ए आप देख रहे होंगे, छात्रों का दृष्टिकोण विस्तृत होता है। दूसरा, छात्र संचित ज्ञान से नए ज्ञान का संबंध जोड़ता है। सी था, छात्र सभी विषयों को महत्वपूर्ण समझता है। डी है उपर्युक्त सभी। तो ध्यान रखना, यहाँ पे ज़्यादातर लोग ये सोचते होंगे कि या इसका उपर्युक्त सभी आंसर होगा। ठीक है, लेकिन यहाँ ध्यान रखना है कि जो बालक है सर्वांगीण विकास के लिए गणित विषय का अन्य विषयों से सहसंबंध होना चाहिए, क्योंकि अन्य संबंधों से इसलिए होना चाहिए क्योंकि छात्र जो संचित ज्ञान होगा, जो जानता होगा, उसको नए ज्ञान से जोड़ेगा। ठीक है, तो इस ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पे इसका जो राइट आंसर होगा वो सेकंड होगा, ना कि उपर्युक्त सभी। ठीक है, आइए क्वेश्चन अगले की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर चार।
इसमें लिखा हुआ है गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं। गणित में जो नियम बताए जाते हैं और जो उसका रिजल्ट, रिजल्ट आता है, निष्कर्ष और रिजल्ट, वो कैसा होगा, वस्तुनिष्ठ होगा, सार्वभौमिक होगा, दोनों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताएं गणित के नियम और निष्कर्ष, वस्तुनिष्ठ का मतलब होता है सबके आंसर समान, एक जैसा। हम देखते हैं ना ऑप्शनल पेपर आता है, हम करके आते हैं तो सबके आंसर कैसे होते हैं, समान। मतलब किसी की रुचि अभिरुचि का प्रभाव नहीं पड़ेगा। आपने वो पढ़ा है तब भी आंसर वही आएगा, आप खुश हैं, आपका माइंड अच्छा चल रहा है तब भी वही आंसर है, और आपका माइंड सही नहीं चल रहा तब भी वही आंसर होगा। तो किसी की रुचि और अभिरुचि का जब प्रभाव नहीं पड़ता है तो वो कहलाते हैं आपके वस्तुनिष्ठ। तो वस्तुनिष्ठ भी होते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई भी किसी कंडीशन में वो आंसर समान ही आता है। सार्वभौमिक, सार्वभौमिक का मतलब है सभी के लिए समान आंसर, बिल्कुल सही बात है, सभी के लिए समान ही होगा ये नियम और निष्कर्ष, तो बिल्कुल राइट आंसर होगा इसका थर्ड। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे विद्यार्थी गणित की संकल्पनाओं का और सिद्धांतों, यहाँ पर देख लीजिएगा पूरा क्वेश्चन अब दिखेगा। विद्यार्थी गणित की संकल्पनाओं और सिद्धांतों के अर्थ को समझता है, ये अधिगम के किस उद्देश्य की प्राप्ति हो रही है। ठीक है, अब बोला है कौशल की, पूर्व ज्ञान, अनुप्रयोग या इसका ले रखा है अवबोधन। ठीक है, अवबोधन का मतलब क्या होता है आप समझ गए होंगे, अवबोधन मतलब ज्ञान होना। ठीक है, अब देखिए ये अधिगम के किस उद्देश्य की प्राप्ति कर रहा है, यहाँ पर बात की है संकल्पना सिद्धांतों को समझता है, अगर समझेगा तो क्या करेगा, वो तो जानकारी हो जाएगी, मतलब अवबोधन हो जाएगा। ठीक है, तो जहाँ भी क्या है अवबोधन आए तो वो समझ जाना आप क्या करना है, बोध कराने की क्रिया है। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे। गणित को कहा जाता है, क्या कहा जाता है गणित को? विद्यार्थियों का दुश्मन, शक्तिशालियों की शक्ति, मन की भाषा या मस्तिष्क का व्यायाम। तो आप देख रहे होंगे मस्तिष्क का व्यायाम कहा जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तर्क होता है माइंड में, तर्क शक्ति का इसकी प्रवृत्ति होती है तार्किक, और तार्किक प्रवृत्ति के कारण इसको कहा जाएगा मन या मस्तिष्क का व्यायाम। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर आप समझ रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर सात, योजना एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है जिसकी, जिसे मन लगाकर सामाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है। योजना, ठीक है, मन लगा करके कहाँ सामाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है। गणित शिक्षण को योजना विधि की उक्त परिभाषा किसने दी? तो गणित शिक्षण की जो योजना विधि की जो उक्त परिभाषा है वो किसने दी है? और योजना को हम बोलते हैं प्रोजेक्ट। ठीक है, प्रोजेक्ट का मतलब होता है यहाँ पर किलपैट्रिक, किलपैट्रिक ने प्रयोग प्रोजेक्ट विधि के जनक कौन है? किलपैट्रिक। तो यहाँ प्रोजेक्ट का मतलब उद्देश्यपूर्ण क्रिया की मतलब प्रोजेक्ट की बात आ गई, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? किलपैट्रिक। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेंगे। वह उद्देश्य जो शिक्षक गणित पढ़ा पढ़ाने के बाद कक्षा में ही प्राप्त कर लेता है उसे कहा जाता है सांस्कृतिक उद्देश्य, शैक्षणिक उद्देश्य, सामाजिक उद्देश्य या ये सभी। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, ये सभी नहीं।
उद्देश्य दो तरीके के होते हैं, आप जानते हैं, एक शैक्षणिक उद्देश्य जिसको टीचिंग एम बोलते हैं, एक शैक्षिक उद्देश्य होते हैं जिसको एजुकेशन एम बोलते हैं। तो शैक्षणिक उद्देश्य जो होते हैं वो आप पढ़ाने के दौरान प्राप्त करते हैं। आपने कैसा पढ़ाया, बढ़िया पढ़ाया, मतलब आप कितने हद तक सही हैं, कितना हद तक आपने उद्देश्य की प्राप्ति की जो हम पढ़ाने गए थे। और एजुकेशन उद्देश्य इस क्लास में नहीं, एक लंबी प्रक्रिया, एक लंबे प्रोसेस के तहत होता है। हम बच्चे को शिक्षित कर रहे हैं तो एक दिन में शिक्षित नहीं होता है, लेकिन हम पढ़ाने का तरीका अगर पढ़ाने जा रहे हैं तो अपना एक दिन में पता चल जाता है कि हमारा शिक्षा का मतलब उद्देश्य कैसा रहा, कैसा पढ़ाया हमने। ठीक है, तो इसका मतलब इसका जो राइट आंसर होगा वो शैक्षणिक उद्देश्य होगा, सेकेंड पार्ट। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर नाइन देख रहे हो, एक वास्तविक है कि यह वास्तविक है कि गणित को बहुत से छात्र कठिन समझते हैं, अतः स्कूल एवं शिक्षक द्वारा ठोस कदम उठाए जाने चाहिए जिससे छात्रों जिससे क्या हो, छात्रों के गणित के स्तर को बढ़ाया जा सके। उपरोक्त दृष्टिकोण है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का, मुदालियर आयोग का, शिक्षा नीति नाइनटीन एट्टी सिक्स का या राधा कृष्णन का। तो ये जो राधा कृष्णन आयोग था इसका ये दृष्टिकोण था, तो इसको आपको याद करना है। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर दस में की। इसमें लगा है गणित शिक्षण में शिक्षक को निम्नलिखित बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए। किस बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए? तो व्यवहारिक जीवन से किस विषय का संबंध हो, बिल्कुल व्यवहारिक जीवन से जोड़कर पढ़ाएंगे तो ये ध्यान देना चाहिए। मानसिक शक्तियों का विकास हो, बिल्कुल हमें ये ध्यान रखना है कि बच्चे का इंप्रूवमेंट हो रहा हो, मानसिक शक्तियाँ विकसित हो रही हों। जाति प्रतिष्ठा का उपाय हो और आनंद की प्राप्ति ना हो। जाति प्रतिष्ठा का उपाय हो मतलब यहाँ पर जो छुआछूत भेदभाव चलते हैं जाति प्रतिष्ठा टाइप के, तो वो उसका उपाय होना चाहिए। ऐसा ना ना हो कोई उपाय नहीं हो ऐसे चलता रहे, नहीं, उपाय होना चाहिए, तो ये भी सही है। लेकिन आनंद की प्राप्ति ना हो, हम ऐसा याद रखेंगे बच्चा कहीं खुश ना हो जाए, आनंद नहीं हो जाए, नहीं, तो ये एक गलत है। ठीक है, तो इस चीज़ पर ध्यान नहीं देना है कि प्राप्ति ना हो, प्राप्ति हो, इस चीज़ का ध्यान करना है, बच्चा आनंद ले। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करेंगे। गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं है, ज्ञान प्राप्त करना नहीं है, फिर क्या है, वरन शक्ति प्रदान करना है। देख लेना, देखो ज्ञान तो किसी से नहीं है, कहीं तो सीखना है तो कहीं आपका व्यवहार से मतलब है। तो यहाँ पर क्या करना है, अब गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरन शक्ति प्रदान करना है। यहाँ पे शक्ति की बात हो रही है, ये किसका है, ड्यूट का, बेकन का, डटन का या प्लेटो का। अब देखिए जिसको शक्ति होगी, जिसके पास, वो क्या होगा, डटा रहेगा। शक्ति होगी तो डटा रहेगा, नहीं तो भाग जाएगा। तो इसका मतलब डटन, डटना, ठीक है, तो ऐसे याद रहेगा, डटन का था ये, शक्ति प्रदान करना गणित का उद्देश्य है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करेंगे। गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है, ऑप्शन ए आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, सवाल हल करने की क्षमता, ऑप्शन बी सूत्र याद करने की क्षमता का विकास, ऑप्शन सी तार्किक ढंग से सोचने की क्षमता का विकास और ऑप्शन फोर्थ है समस्याओं को हल करने की क्षमता का विकास। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है, तर्क शक्ति जागृत करना। तो तार्किक ढंग से सोचने की क्षमता का विकास इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। तो तार्किक जब भी गणित के बारे में पूछा जाएगा वहां तार्किक वाला आंसर अपना सही होगा, ठीक है। और बीसवां क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम, और बीसवें क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। क्वेश्चन रहेगा, सामान्यतः गणित सीखना कठिन है क्यों? अब क्यों कठिन है? ऑप्शन है इसकी प्रकृति जो होती है मूलतः अमूर्त है, बच्चे इसे पढ़ना नहीं चाहते हैं, शिक्षण पद्धति त्रुटिपूर्ण है, या फिर इस गणित के अच्छे शिक्षक उपलब्ध नहीं हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपको करना होगा कमेंट बॉक्स में, जिसको हम बताएंगे अगली वीडियो में आपका राइट आंसर क्या है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।